चलिए आज बनाते हैं कम तेल कम मसाले में बहुत ही टेस्टी कुंदरू की भुंजिया। आप एक बार इस तरीके से इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, सभी को खूब पसंद आएगा। अगर हमारी वीडियो आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगेगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। तो चलिए रेसिपी बनाना हम शुरू करते हैं। हमें आधा किलो कुंदरू लेना है। इसे धोने के बाद हमें पतला पतला लंबा लंबा कट कर लेना है, इस तरीके से देख सकते हैं। अभी हमें गैस पर चढ़ा देना है कढ़ाई को। कढ़ाई हल्का गर्म हो चुका है। अभी हमें इसमें डाल देना है तेल। आप जो भी तेल खाते हैं उस तेल में इस भुजिया को बना सकते हैं। मैं सरसों का तेल डाली हूँ। तेल हल्का गर्म हो चुका है। अभी हमें इसमें डाल देना है एक कटा हुआ हरा मिर्च। अगर आप ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हैं तो हरा मिर्च ज़्यादा भी डाल सकते हैं या फिर आप लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। इसे हमें हल्का भून लेना है। अभी हमें गैस का फ्लेम मीडियम कर लेना है। अभी हमें इसमें डाल देना है कटे हुए कुंदड़ों को। इसे बनाना काफ़ी आसान है, काफ़ी झटपट बन जाता है, खाने में बहुत टेस्टी लगता है, बच्चों को भी खूब पसंद आएगा। इसे हमें चला लेना है। गैस का फ्लेम हमें लो टू मीडियम रखना है। हमें भुजिया को थोड़े थोड़े देर में चलाना है। थोड़ी देर बाद आप देख सकते हैं भुजिया हल्का भुन चुका है। अभी हमें गैस का फ्लेम लो रखना है। अभी हमें इसमें डाल देना है आधा चम्मच हल्दी पाउडर, छोटी वाली चम्मच से है। इसे हमें चला लेना है। अभी हमें इसमें डाल देना है नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालें। मैं आधा चम्मच नमक डाली हूँ। इसे भी हमें चला लेना है। भुजिया को हमें ढक ढक कर भुनना है। ढक कर भुनने से भुजिया काफ़ी जल्दी पक जाता है, बहुत ही कम टाइम लगता है। गैस का फ्लेम हमें लो रखना है। थोड़े थोड़े देर में हमें कढ़ाई का ढक्कन हटा लेना है। भुंजिया को चला लेना है। भुंजिया को भुनने में 9 से 10 मिनट का समय लगेगा। इतने देर में भुजिया पककर तैयार हो जाता है। हमें इसे बीच-बीच में चला लेना है।
भुजिया को पकते हुए 9 से 10 मिनट का समय हो चुका है। अभी आप देख सकते हैं भुजिया का कलर काफ़ी चेंज हो चुका है, कुंदरू पक चुका है। अभी हमें इसमें डाल देना है थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर। इसे हमें चला लेना है। तो देख सकते हैं बहुत ही टेस्टी कुंदरू की भुजिया बनकर तैयार है। आप इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई करें, सभी को काफ़ी पसंद आएगा। आप इसे रोटी, चावल, पराठे के साथ सर्व कर सकते हैं। अगर हमारी वीडियो आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा होगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। कमेंट में ज़रूर बताइएगा ये भुजिया आपको कैसा लगा। Thank you for watching.